Hello everyone, welcome to my channel. अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद इसके साइड में जो बेल आइकन है उस पर प्रेस कीजिए। यहाँ आपको ऑल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर सेलेक्ट कीजिए सो that हमारे नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी। हमारे वीडियोस देखने के बाद उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए सभी के साथ। शेयर करने के बाद प्लीज़ नीचे जाके कमेंट करके बताइए कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगे। Thank you so much.
Good morning बच्चों, आज हम कक्षा चार में पाठ दो पढ़ेंगे। पाठ दो में आज हम कबूतर और मधुमक्खियाँ की कहानी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो आगे चलते हैं हमारे कहानी पर। यहाँ देखो बच्चों, यहाँ पे सभी को एक चित्र दिख रहा है। चित्र में नदी, नदी के किनारे पे एक पेड़ और पेड़ पर मधुमक्खियों का छत्ता दिख रहा है बच्चों। तो आज हम इस कहानी को पढ़ने जा रहे हैं। तो कहानी शुरू करते हैं। नदी के किनारे एक पेड़ था। पेड़ पर मधुमक्खियों का छत्ता था। छत्ते में बहुत सी मधुमक्खियाँ रहती थी। उसमें एक रानी मधुमक्खी भी थी। तो बच्चों, ये जो पेड़ पर छत्ता लगा हुआ है ना, उसमें एक रानी मधुमक्खी थी। मधुमक्खियाँ तो बहुत सारी हैं उसमें, पर एक रानी मधुमक्खी थी। तो आगे पेज पे चलते हैं बच्चों। अब देखिए, यहाँ पे सभी को चित्र दिख रहा है। चित्र में एक मधुमक्खी पानी में गिरी है जो छटपटा रही है। तो इसमें हम पढ़ें कहानी। एक दिन की बात है, रानी मधुमक्खी छत्ते से बाहर निकलते ही नदी में गिर पड़ी। उसने पानी से निकलने का बहुत प्रयत्न किया, पर वह निकल न सकी। वह नदी की धार में बहने लगी। मतलब कि यह जो पानी में छटपटा रही है, यह कौन है? रानी मधुमक्खी, जो छत्ते में से बाहर निकलते वक्त नदी में गिर पड़ी और उस मधुमक्खी ने बाहर निकलने का बहुत प्रयत्न किया, पर वह निकल न सकी। वह नदी की धार में बहने लगी। नदी के किनारे एक कबूतर पानी पी रहा था। उसने रानी मधुमक्खी को पानी में छटपटाते हुए देखा। उसे मधुमक्खी पर बहुत दया आई। वह उसे बचाने का उपाय सोचने लगा। अचानक उसे एक उपाय सूझा। किसे उपाय सूझा तो बच्चों?
कबूतर को, जो कबूतर नदी के किनारे पानी पी रहा था, उसने रानी मधुमक्खी को पानी में छटपटाते हुए देखा। तब उसे मधुमक्खी पर दया आई। तब वह उसने क्या किया, कुछ सोचा उपाय कि वह रानी मधुमक्खी को पानी में से कैसे निकाल सकता है। तब आगे चले हम कहानी पढ़ने। यहाँ देखिए बच्चों, चित्र दिख रहा है सभी को। तो कबूतर ने पानी में एक पत्ता फेंका और उस पत्ते पे रानी मधुमक्खी चढ़ के बच जाती है। तो हम चले कहानी पढ़ने। तो कहानी पढ़ते हैं। उड़कर पेड़ के नीचे पहुंचा। पेड़ के नीचे सूखे पत्ते पड़े थे। कबूतर ने एक पत्ता अपनी चोंच में दबाया और नदी के किनारे किनारे उड़ने लगा। कुछ ही दूर उसे रानी मधुमक्खी दिखाई दी। उसने पत्ता मधुमक्खी के बिल्कुल आगे डाल दिया। मधुमक्खी पत्ते पे चढ़ गई और डूबने से बच गई। तो देखा बच्चों आपने, एक कबूतर ने एक रानी मधुमक्खी की जान कैसे बचाई। तो आगे चले हम कहानी पढ़ने। यहाँ देखिए बच्चों, कबूतर कुछ देर तक पत्ते के साथ साथ उड़ता रहा। उसने देखा कि क्या देखा, मधुमक्खी तो बिल्कुल हिलती डुलती नहीं है। वह सोचने लगा, क्यों ना मैं यह पत्ता पेड़ के नीचे ले जाकर रख दूं। उसने पानी में अपनी चोंच बढ़ाई। किसने चोंच बढ़ाई? तो कबूतर ने, और पत्ता चोंच में दबाकर पेड़ के नीचे ले गया। कुछ देर तक वह बात की प्रतीक्षा करता रहा। किस बात की? तो रानी मधुमक्खी हिलती है या नहीं, मधुमक्खी हिलती डुलती है या नहीं। रानी मधुमक्खी कुछ हिलने लगी। रानी मधुमक्खी कुछ हिलने लगी। वह धीरे धीरे पत्ते पर चलने भी लगी। जो रानी मधुमक्खी कबूतर के द्वारा पत्ता जो पानी में फेंका गया था उस पे चढ़ के बच तो गई थी, पर वह हिल नहीं रही थी। मतलब पत्ते पे ऐसे सिर्फ पड़ी हुई थी। वह जब थोड़ी हिलने लगी तब उसने कबूतर की ओर देखा। कबूतर को विश्वास हो गया कि अब मधुमक्खी, रानी मधुमक्खी बच जाएगी। रानी मधुमक्खी धीरे धीरे उड़कर अपने छत्ते में चली गई। रानी मधुमक्खी ने छत्ते में न न होने से सभी मधुमक्खियाँ परेशान थी। जब रानी मधुमक्खी अपने छत्ते से बाहर निकल के पानी में गिर गई थी, तब बाकी की सारी मधुमक्खियाँ बहुत परेशान हो गई थी। उसके लौट आने से सभी मधुमक्खियों को बड़ी प्रसन्नता हुई। तो आगे कहानी हम अगले पेज पर पढ़ेंगे बच्चों। यहाँ देखिए, सभी को चित्र दिख रहा है। यहाँ पेड़ पर एक कबूतर बैठा है जो पत्तों के बीच छिपने की कोशिश कर रहा है। तो किससे छिप रहा है या कहानी में पढ़े। एक दिन एक शिकारी उधर आया। कौन आया? एक शिकारी। तो आप सबको पता तो चल गया होगा कि कबूतर छिप क्यों रहा है। वह नदी के किनारे घूम घूम कर चिड़ियों का शिकार करने लगा। कौन? तो शिकारी। और इसीलिए कबूतर पत्तों के बीच छिप रहा था, कहीं शिकारी मेरा शिकार न कर दे, इसलिए कबूतर घबरा गया था, डर गया था। उसके भय से सभी पंछी इधर उधर उड़ने लगे। जिस कबूतर ने रानी मधुमक्खी को बचाया था वह भी उड़ता हुआ उसी पेड़ के पास आ गया। डर के मारे वह पेड़ के पत्तों में छिप गया। रानी मधुमक्खी ने उस कबूतर को देखा तो तुरंत मधुमक्खियों से कहा। तो रानी मधुमक्खियों ने बाकी मधुमक्खियों से क्या कहा, आगे देखें। हमें किसी भी तरह इस कबूतर की रक्षा करनी चाहिए। क्या करनी चाहिए? तो रक्षा करनी चाहिए कबूतर की। किसकी? कबूतर की। रानी मधुमक्खी की बात सुनते ही कई मधुमक्खियां छत्ते से निकल पड़ी। जब कबूतर की जान खतरे में देखा रानी मधुमक्खी ने, तब बाकी सब मधुमक्खियों से वो कहती हैं कि अब हमें इस कबूतर की रक्षा करनी चाहिए। तो बाकी की सभी मधुमक्खियां छत्ते से निकल पड़ती हैं और आगे की कहानी हम आगे पढ़ते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, तो यहाँ चित्र दिया हुआ है, मतलब बाकी सब मधुमक्खियां निकलकर शिकारी को काटने लगती हैं, इसलिए कबूतर की जान बच जाती है। तो आगे देखें, उधर शिकारी ने कबूतर को देख लिया था। वह उसकी ओर निशाना साध ही रहा था कि मधुमक्खियों तेजी से उसकी ओर झपटी। उन्होंने शिकारी को कई जगह काट लिया। शिकारी घबरा गया और उसका निशाना चूक गया। कबूतर ने भय के मारे अपनी आंखें बंद कर ली थी। देखो बच्चों, यहाँ जो एक कबूतर दिख रहा है डाल पे बैठा हुआ, वह शिकारी से डर गया था, घबरा गया था, इसलिए उसने अपनी आंखें बंद कर ली थी। पर कबूतर की तो जान किसने बचाई? मधुमक्खियों ने, क्योंकि मधुमक्खियां सारी एक साथ निकलकर उस शिकारी को जगह जगह काट लेती हैं। तो आगे कहानी हम अगले पेज पे पढ़ते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ पे हमें दिया हुआ है एक चित्र और चित्र में कबूतर और मधुमक्खियाँ हैं। तो आगे हम कहानी पढ़ते हैं।
जैसे ही कबूतर ने अपनी आंखें खोली तो देखा शिकारी अपना सिर पकड़कर बैठा है। उसे कुछ मधुमक्खियां पेड़ की ओर आती दिखाई दी। तब मतलब कुछ मधुमक्खियां पेड़ की तरफ आ रही थी, तब कबूतर समझ गया। कबूतर क्या समझा, आगे पढ़ें। कबूतर सब कुछ समझ गया। उसने मधुमक्खियों की ओर देखा और मन ही मन धन्यवाद किया। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर एक कबूतर ने जब रानी मधुमक्खी की जान बचाई तो उसी तरह उस रानी मधुमक्खियों ने भी, रानी मधुमक्खी ने भी बाकी सब मधुमक्खियों के साथ मिलकर एक कबूतर की जान बचाई। इसलिए हम कह सकते हैं कि जब आप नेक काम करते हो तो आपको अपने अच्छे कर्म का फल ज़रूर मिलता है। मतलब कोई अगर हम अच्छा काम करते हैं, अगर हम कोई अच्छा काम करते हैं तो उसका फल हमें ज़रूर मिलता है। और बच्चों, इस कहानी से हमें यह भी सीख मिलती है कि हमें हमेशा एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। तो आज की कविता हम यहीं समाप्त करते हैं बच्चों। धन्यवाद।